सो हाई एंड मदरबोर्ड है ये, हाई एंड जनरेशन का, तो आसूस का है, प्राइम सीरीज में है ये, ठीक है, prime B three five zero plus यहाँ पर है मॉडल नंबर। तो इसमें ये बोर्ड बहुत दिन से था मेरे पास, तो फाइनल चेकआउट किया, अब इसको रिटर्न करना है, ठीक है। ये कुरियर था, तो ये इतना ये हाई एंड जनरेशन का बोर्ड जो होता है ये बहुत सारा आ रहा है और लगभग सारा में ही एक ही प्रॉब्लम कुछ कुछ आ रहा है। कुछ कुछ बोर्ड रेडी हो रहा पर कुछ कुछ बोर्ड, ज़्यादातर बोर्ड में ही यही एक प्रॉब्लम के साथ आ रहा है। अभी देखो काम करते करते क्या होता है, आप जब काम करते हो तो आपको मतलब हर रोज़ कुछ ना कुछ अपग्रेडेशन होना चाहिए। तो अभी मैं अभी बहुत दिन चला लिया, अभी सोच रहा हूँ कि एक बीजीए मशीन लेना चाहिए क्योंकि इसके बिना बहुत दिक्कतें हो रहा है। अभी एक ये छोटा सा एक CASE STUDY बनाते हैं, देखो कभी भी बोर्ड आ जाए तो आप समझ जाओगे इजीली क्या दिक्कतें हैं। ये जो बोर्ड है ये बहुत ही बिग साइज का है, पर ये सारा बोर्ड बड़ा ही होता है तो कैमरा का फ्रेम में ही आता नहीं है। अभी इसमें प्रॉब्लम मैं बहुत टाइम देखा, पिछली बार भी देखा था, तो सोचा आज भी थोड़ा सा लास्ट फाइनल देख दूँ और इसको रिटर्न कर दूँ। अभी ये देखो ट्रिगर दिया, कार्ड दिख रहा है यहाँ पर, हमारा रीसेट भी बन रहा है, बिल्कुल सब कुछ ओके है। अभी ओवरऑल इसका जो वोल्टेज का सीक्वेंस है सब कुछ बन रहा है। पिछले एक वीडियो मैंने दिया था, पिछले एक वीडियो आ, मैंने बोला था कि किस तरह का कोड देख के आपको समझना है कि ये जी एम सी एच या फिर एम सी एच का इशू है। अभी इस बोर्ड में तो जी एम सी एच नहीं है और इसमें जो है एफ सी एच है, क्योंकि ये ए एम डी का है इसलिए, मतलब साउथ ब्रिज। तो इसमें देखो किस तरह का प्रॉब्लम आता है। अभी इसको मैंने हर तरह से चेकआउट किया तो आखिर में ये बोर्ड तो रेडी नहीं होगा, फिर भी आप देख लो क्या प्रॉब्लम आ सकता है। इसका हाँ जो बायस है ये 1.8 वोल्ट सपोर्टेड है। तो इसमें जो बोर्ड का कंडीशन है ये राइजन के साथ है, राइजन 5 के साथ है। तो सीपीयू इसका बन रहा है, मतलब हीट हो रहा है, बी आर एम सेक्शन में वोल्टेज ऊपर बन रहा है, पर डिस्प्ले इसका बस यही एक दिक्कतें है कि डिस्प्ले आउट नहीं हो रहा है। अब क्या है इस केस में कभी कभार हो जाता है कि सीपीयू हमारा एएमडी में देखा जाता है, एएमडी सीरीज़ में देखा जाता है कि राइजन सीरीज़ से सीपीयू हमारा बहुत ख़राब आता है, ख़राब हो जाता है सीपीयू। तो सीपीयू अगर हम चेंज भी कर ले तो भी बोर्ड का कंडीशन कुछ सेम ही है, सेम ही है। आ, तो कुछ भी चेंजेस नहीं है, मतलब डिस्प्ले आउट नहीं हो रहा, डिस्प्ले आउट नहीं हो रहा है। अब ये ऐसे ही चल रहा है, बस ऐसे ही चल रहा है। सीपीयू इसका हीट हो रहा है पर डिस्प्ले आउट नहीं हो रहा है। अब देखो इस केस में क्या है, इसका जो एफसीएच है, इसका जो एफसीएच है ये मतलब हीट नहीं हो रहा है, ठीक है। कुछ कुछ केस में आपको बनेगा कि ये वाला जो ब्रिज है ये बहुत ही हीट हो जाएगा, पर हीट होने वाला CASE STUDY में दिखाया था। अभी देखो इसमें जो है ये बिल्कुल ठंडा है, इसमें कोई भी हीटिंग नहीं है, बट इसका सीपीयू जो है ये हीट हो रहा है, ठीक है। सीपीयू इसका हीट हो रहा है, प्रॉपरली हीट हो रहा है। अभी इस केस में हीट नहीं हो रहा है मतलब ये अच्छा है ऐसा भी नहीं है, और हीट हो रहा है मतलब ये ख़राब है ये भी नहीं होता है कभी कभार। तो आपको बस कुछ देखना होता है। तो मैंने देखा ओवरऑल, मैंने इसको डीएसओ से चेक भी किया, इसका ये क्रिस्टल भी सही काम कर रहा है प्रॉपरली, इसका जो वोल्टेज है, एफसीएच का जो सप्लाई है ये भी बन रहा है, एफसीएच का सप्लाई भी प्रॉपरली बन रहा है, सब कुछ इसका सही जा रहा है, बट इसका डिस्प्ले नहीं आ रहा है, एक सिग्नल इसका पास पासिंग हो नहीं रहा है, जिससे ये ब्रिज काम नहीं कर रहा है प्रॉपरली। कहाँ गया और एक प्रॉप। इस केस में आप बायोस कर सकते हो, एक बार बायोस करके देख सकते हो। आ, मैंने ऑलरेडी तीन अलग-अलग बायोस डाला है, बायोस का इशू नहीं है इसमें, फिर भी डाला है। कुछ भी करने से पहले हम एक बार बायोस को चेकआउट कर लेते तो बहुत बेहतर होता है। तो यहाँ पर देखो इसका जो सप्लाई है ये बन रहा है, ठीक है। सॉरी मल्टीमीटर दिख नहीं रहा है, दिख रहा है ना मल्टीमीटर, ये दोनों एक साथ दिखा नहीं पाऊंगा। इसका जो सप्लाई है पीसी एफसीएच का जो सप्लाई है वो बन रहा है, मतलब सब कुछ हो रहा है पर इसका डिस्प्ले आउट नहीं हो रहा है। अभी इस कार्ड में तो एक सेकेंड, इस कार्ड में तो इसका सेम इशू है। अभी मैंने कहा था कि ये वाला कभी कभार ये छोटा वाला कार्ड भी बहुत काम आ जाता है। अभी इसमें देखो क्या प्रॉब्लम हो रहा है, इसी से आपको पता चलेगा कि इसका ब्रिज में इशू है बोर्ड में।
ट्रिगर दिया, ये देखो। किसी एक पर्टिकुलर कोड लेके अगर बोर्ड मतलब वहाँ पर ही स्टक हो जाता है कोडिंग और बोर्ड चल रहा है, आपका सीपीयू भी हिट हो रहा है तो आप इजीली समझ सकते हो कि बोर्ड का साउथ ब्रिज या फिर नॉर्थ ब्रिज दोनों में से किसी एक ब्रिज ख़राब है। अब ये डिपेंड करता है आप कौन सा बोर्ड पे काम कर रहे हो उसी के ऊपर। तो अभी देखो इसका तो एक ही ब्रिज है एफ़ सी एच जो कि साउथ ब्रिज सारा कंट्रोलिंग यही एक हब कर रहा है। सिंगल हब आर्किटेक्चर का बोर्ड है ये। और बाकी इसका जो ग्राफिक्स का काम, इसका जी एम सी एच का काम इस बोर्ड में, एक सेकेंड, उठ जा। इस बोर्ड में जी एम सी एच का काम करता है सी पी यू जो कि इंटेल में नहीं करता है। इंटेल होता तो अलग से यहाँ पर एक और एक ब्रिज होता, पर कुछ कुछ ए एम डी बोर्ड में भी और मतलब ए एम डी बोर्ड में भी होता है, पर उसमें क्या है, वो जो सी पी यू होता है वो सी पी यू में ग्राफिक्स इनबिल्ट नहीं होता है। और ये जो अभी सी पी यू है देख सकते हो, ये जो सी पी यू है इसमें ग्राफिक्स इनबिल्ट है। एक सेकेंड, Ryzen five one six double zero, नहीं ये भी विदाउट ग्राफिक्स का प्रोसेसर है मेरे ख्याल से लग रहा है, पर प्रोसेसर में क्या होता है ग्राफिक्स हो जाता है, जिसके वजह से इसमें सिंगल ब्रिज का काम होता है, सिंगल हब का। तो इसको फिर से हम अगर बंद करेंगे, फिर से अगर हम ट्रिगर देंगे तो या तो सेम ही कोड रहेगा या फिर कुछ अलग कोड आके रह जाएगा। तो देखो बी सेवन कोड पे ही अटक गया है और ऐसे स्टक हो जाएगा, बोर्ड चलेगा, आपका सीपीयू हीट होगा, सारा कुछ सही जाएगा, पर डिस्प्ले आउट नहीं होगा, मतलब कोड का वेरिएशन नहीं होगा। तो इस तरह का केस दिखे तो ये बोर्ड तो मैं बना नहीं पाऊँगा, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर होता तो मैं भी मैं बना लेता इसको। तो मेरे पास फ़िलहाल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो ये बोर्ड मुझे अनफॉर्चुनेटली रिटर्न करना पड़ेगा। और, और क्या बताऊँ, तो और एक, एक छोटा सा रिप्लाई देना था वीडियो के एंड में मैं देता हूँ। तो देखो भाई, सबसे मुझे यही एक बात कहना है छोटा सा, आप कुछ भी कहने से पहले कुछ कुछ लोग होते हैं जो कि समझते नहीं है बात को, कुछ भी मतलब किसी को कुछ भी कहने से पहले दस बार पहले सोचा करो, उसके बाद बोला करो, क्योंकि आप हर वक्त अपनी जगह से देख रहे हो, इसलिए आपको कुछ अलग लग रहा है। आप दूसरे की जगह पे जाके देखो तो फिर आपको ऐसा कुछ महसूस नहीं होगा, क्योंकि आपको लग रहा है मैं, आप कुछ कुछ लोगों को लगता है मैं कमेंट मतलब कमेंट पे रिप्लाई नहीं देता हूँ, इसके पीछे जो रीज़न है, देखो आपको दिन में कितना मैसेजेस कमेंट आते हैं मुझे पता नहीं है। मेरा साढ़े तीन सौ वीडियो में हर रोज़ दो सौ ढाई सौ कमेंट आते हैं, ठीक है। और मैं कोई रोबोट नहीं हूँ कि ढाई सौ कमेंट का रिप्लाई दूँ, इसलिए मैंने, आप अगर मेरे जगह होते तो आप भी कभी ये पॉसिबल नहीं होता आपसे भी, जो भी हो आप, मतलब आप लोग सबको बोल रहा हूँ, ये कभी भी पॉसिबल नहीं होता है कमेंट पे रिप्लाई करना, ठीक है। पहले पहले मैं सबको देता था, तब दस बीस तीस चालीस पचास कमेंट आते थे, सारा दिन भर हैंडल हो जाता। अभी इतना कमेंट आते हैं, मैं मेरा काम छोड़ के कमेंट पे रिप्लाई दे नहीं सकता, ठीक है। तो किसी को अगर उतना ही अर्जेंसी है तो भाई Telegram Link नीचे दे के रखता हूँ, हर वीडियो में है मेरा, वहाँ पर जाके टेक्स्ट करो तो फिर रिप्लाई मिल जाएगा। कमेंट पे रिप्लाई मिलेगा इसी उम्मीद लेके आप दिन ब दिन कमेंट करते जाओगे, ऐसा नहीं है। अगर आपको टेलीग्राम क्या है पता ही नहीं है, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे लिंक भेजना है, कैसे मुझे टेक्स्ट करना है, इतना नॉलेज आपको नहीं है तो आप इस फील्ड में काम ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये कॉमन सा सेंस और बेसिक नॉलेज होता है, जिसको ये भी नहीं है टेलीग्राम पे टेक्स्ट करना होता है और मोर ऑप्शन पे जाके नीचे Telegram Link भी होता है, थोड़ा सा देखो, इतना भी जो नहीं कर सकता है वो इस फील्ड में कुछ भी नहीं कर सकता है। तो देखो टेलीग्राम पे टेक्स्ट करो, जो भी करता है मैं सबको रिप्लाई देता हूँ, पर कमेंट पे रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं है। हर रोज़ 200 से ज़्यादा कमेंट मेरा आता है, इतना कमेंट पे रिप्लाई कोई रोबोट भी दे नहीं पाएगा। तो देखो किसी को भी बुरा लगता है तो बुरा मत मानो, आप भी अगर ऐसी जगह पे आओगे, आपको भी ऐसा हर रोज़ कमेंट आते रहेंगे तो आप भी फेड अप हो जाओगे, इसीलिए हो नहीं सकता। कभी कभार कुछ कुछ चीज़ समझा करो, खुद की नज़र से मत देखो, दूसरे के जगह को फील करो, फिर देखो, फिर सोचो, फिर अगर आपको लगे कि फिर भी सही नहीं है तो फिर कुछ कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो इस बोर्ड को तो मैं बना नहीं पाया और इसका वीडियो भी देता भी नहीं, बस रिप्लाई मैसेज के लिए ये वीडियो मैं बनाया, ठीक है। तो चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट CASE STUDY पे। लव you all, जय हिंद।